Parents as co educator programme की अगली एक्टिविटी में आपका स्वागत है। आज की एक्टिविटी का नाम है yoga for kids part two. इस एक्टिविटी में आपका बच्चा कुछ योगासन करेगा जिससे उन्हें अपने शरीर के संतुलन, एकाग्रता, मानसिक कार्य और पाचन में सुधार करने में मदद मिलेगी। सबसे पहले योग करने के लिए फर्श पर एक चटाई या कुछ और बिछाएँ। मैं पाँच आसन प्रस्तुत करूँगा जो आपके बच्चे की क्षमता के अनुसार आपका बच्चा 15 से 30 सेकंड तक कर सकता है। यदि संभव हो तो माता-पिता भी अपने बच्चे के साथ योग कर सकते हैं। पहला आसन चाइल्ड्स पोज है। सबसे पहले अपनी एड़ी पर बैठें। अब धीरे-धीरे अपने माथे को अपने घुटनों के सामने आराम से नीचे लाएँ। अपने हाथों को अपने शरीर के बगल में स्ट्रेच करके रखें, जैसा कि तस्वीर में दिखाया गया है। इस पोजीशन में रुके रहें और कुछ गहरी साँसें लें। फिर से नॉर्मल पोजीशन में आकर आराम करें। दूसरा आसन काउ एंड कैट पोज है। सबसे पहले जमीन पर दोनों हाथों और घुटनों के साथ टेबल जैसी पोजीशन में शुरू करें। अब ऊपर देखें, जितना हो सके उतना स्ट्रेच करें और काउ पोज में चले जाएँ, जैसा कि तस्वीर में दिखाया गया है। कुछ सेकंड रुकें और फिर रिलैक्स करें। फिर से टेबल पोजीशन में आ जाएँ और अब नीचे देखें, जितना हो सके उतना स्ट्रेच करें और कैट पोज में आ जाएँ, जैसा कि तस्वीर में दिखाया गया है। कुछ सेकंड रुकें और फिर रिलैक्स करें। तीसरा आसन है legs up to the wall. अपनी पीठ पर लेटें, फिर धीरे-धीरे अपने पैरों को आसमान की तरफ सीधा उठाएँ, जिससे कि आपका शरीर आपके पैरों के साथ एल शेप बनाए। अपने पैरों को स्ट्रेच करें और उनके, उनको एक साथ रखें। अपने हाथों को दोनों तरफ फैलाएँ और अपनी गर्दन को सीधा रखें। स्टार्टिंग में आप दीवार का सहारा लेकर भी ये आसन कर सकते हैं। चौथा आसन लोटस पोज है। पहले अपने लेग क्रॉस करके बैठें। अब अपने बाएँ पैर को अपनी दाहिनी जांघ पर रखें और अपने दाएँ पैर को अपने बाईं जांघ पर रखें, जैसा कि चित्र में दिखाया गया है। सीधा बैठें, कमर सीधी करें और अपनी हाथों की हथेलियों को अपने घुटनों पर रखें। आराम करें और गहरी सांस लेते रहें जब तक पॉसिबल है। पांचवा आसन है अपवर्ड फेसिंग डॉग पोज। सबसे पहले अपने पेट के बल लेट जाएँ। अपने हाथों की हथेलियों को अपने कंधे के बगल में रखें और ऊपर देखें। फिर अपने हाथों को सीधा करें, जैसा कि इस चित्र में दिखाया गया है। उसके बाद अपनी छाती को जितना हो सके उतना स्ट्रेच करें और इस पोजीशन को होल्ड करें।
सभी आसन दो तीन बार दोहराएँ। एक्टिविटी के बाद आप आपके बच्चे के साथ निम्नलिखित प्रश्नों पर चर्चा कर सकते हैं। पहला, योग के क्या क्या फायदे हैं? दूसरा, आपके पैर और हाथ कैसा महसूस कर रहे हैं? तीसरा, क्या आप थकान महसूस कर रहे हैं? धन्यवाद। अब आप एक्टिविटी कर सकते हैं। यदि संभव हो तो कृपया अपने बच्चों के प्रदर्शन की फ़ोटो वीडियो हमें भेजें। यदि आपके पास कोई संदेह या सुझाव है तो आप हमें व्हाट्सएप पर टेक्स्ट कर सकते हैं। यह हमारा व्हाट्सएप नंबर है।